Everyone and welcome to Future Times. आप सभी का future times coaching के इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। सो, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ब्लड कैंसर यानी खून के अंदर जो कैंसर हो जाता है, जिसे हम अक्सर आम भाषा में हम ब्लड कैंसर कहते हैं, लेकिन साइंस की लैंग्वेज में इसको leukemia का नाम दिया जाता है। आखिर कैसे होता है ये leukemia, इसके क्या-क्या लक्षण हैं और किस तरीके से इसकी पहचान कर सकते हैं कि किसी इंसान में leukemia हुआ है या नहीं हुआ है, और इसके पीछे के क्या-क्या कॉजेस हैं, मतलब किस कारण से leukemia हो सकता है, और अगर leukemia हो जाता है तो क्या इसके कुछ टाइप्स भी हैं, क्या इस कैंसर के, ब्लड कैंसर के भी आगे टाइप्स हैं, और अगर leukemia हो जाता है तो उसके इलाज कैसे कैसे होते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको इतनी सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं हम विदाउट वेस्टिंग टाइम कि क्या होता है ब्लड कैंसर, इसके क्या-क्या कारण हैं, इसके लक्षण क्या हैं, ये कितने प्रकार का होता है और इसके उपचार क्या हैं, मतलब इसके ट्रीटमेंट क्या है। सबसे पहले leukemia, ब्लड कैंसर को हम आम, हम लोग ब्लड कैंसर कहते हैं, लेकिन इसको साइंस की लैंग्वेज में इसका नाम क्या दिया गया है, इसे leukemia नाम दिया गया है। जहां पर leukemia में ल्यूक, ल्यूक का मतलब होता है डब्ल्यूबीसी इंक्रीज होना, क्या डब्ल्यूबीसी इंक्रीज होना, और एमिया का मतलब होता है आपका ब्लड, कि ब्लड के अंदर जब डब्ल्यूबीसी की मात्रा में बढ़ोतरी हो जाती है। What is WBC? White blood cells, सफेद रक्त कोशिकाएं हमारे खून में। थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेते हैं कि डब्ल्यूबीसी क्या होती है। हमारे बॉडी के अंदर एक स्वस्थ मनुष्य के अंदर 5 से 6 litre on an average blood होता है, खून होता है। और ये खून कहाँ बनता है? तो ये खून बनता है लम-, हड्डी हड्डी हड्डियां होती हैं, उसके बीच में लंबा सा खोखला सा पार्ट रहता है जिसको बोन मैरो कहा जाता है, और इसी बोन मैरो के अंदर ब्लड का यहाँ पर फॉर्मेशन होता है, यहाँ पे खून बनता है। तो खून हमारे बॉडी के अंदर 5 से 6 लीटर होता है और ये खून बनता है लंबी लंबी हड्डियों के बीच में जो खाली जगह पड़ी है उसके अंदर, जिसको बोन मैरो या अस्थि मज्जा कहते हैं। इस खून के अंदर 3 टाइप की सेल्स होती हैं। यहाँ पे लिखा हुआ ब्लड के अंदर 3 टाइप की सेल्स होती हैं। एक होती है आरबीसी, लाल रक्त कोशिकाएं, एक होती है डब्ल्यूबीसी, सफेद रक्त कोशिकाएं, और एक होती है ब्लड प्लेटलेट्स। अगर बात करते हैं इन तीनों में सबसे ज्यादा कौन सी होती है, अप्रोक्स 99% में आरबीसी होती है, सिर्फ 0.2% में डब्ल्यूबीसी होती है और 0.8% में प्लेटलेट्स होती हैं। तो आपको ये मालूम चला कि खून होता कितना है, बनता कितना है, और हमारे खून के अंदर 3 टाइप की सेल्स होती हैं, जिनमें से सबसे ज्यादा कौन सी होती है, आरबीसी। अब बात आती है leukemia क्या होता है। जब इन व्हाइट ब्लड सेल्स की संख्या आरबीसी से ज्यादा हो जाए, जो आरबीसी 99% में है, अगर उससे भी ज्यादा डब्ल्यूबीसी की संख्या बढ़ जाए, तब जाकर आपको उस स्टेज को leukemia स्टेज कहा जाता है और उसी को ब्लड कैंसर हम इसको आम भाषा में बोल देते हैं। तो leukemia शब्द का मीनिंग होता है हमारे ब्लड के अंदर व्हाइट ब्लड सेल्स का क्वांटिटी आरबीसी से ज्यादा हो जाना। जो व्हाइट ब्लड सेल्स जीरो, सिर्फ 0.2% में होती हैं, जब वो आरबीसी से भी ज्यादा हो जाएं तो उस स्टेज को leukemia यानी कि ब्लड कैंसर यानी कि खून में कैंसर होना उसे कह दिया जाता है। आइए बात करते हैं कि ये जो खून में कैंसर होता है तो इसके बारे में आपको अच्छे से और अच्छे से जानना है। तो बच्चा ब्लड कैंसर या leukemia क्या होता है? जब शरीर में व्हाइट ब्लड सेल्स की संख्या असामान्य रूप से बढ़ जाती है तो उसे ब्लड कैंसर या leukemia कहा जाता है। ब्लड कैंसर के अंदर क्या होता है कि व्हाइट ब्लड सेल्स की संख्या सामान्य से ज्यादा बढ़ जाती है या आरबीसी से ज्यादा बढ़ जाती है, रेड ब्लड सेल्स से ज्यादा बढ़ जाती है, तो उसी को ही हम leukemia या ब्लड कैंसर का नाम देते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपका यहाँ से बनेगा इस स्लाइड से वो ये बनेगा बच्चा कि ये जो ब्लड कैंसर या leukemia होता है इसके क्या-क्या कॉजेज हो सकते हैं, ये व्हाइट ब्लड सेल्स बढ़ कैसे जाती हैं, ज्यादा कैसे हो जाती हैं। फिर मैं आपको बताऊंगी कि व्हाइट ब्लड सेल्स ज्यादा हो, हो जाती हैं जिसे हम leukemia कहते हैं, तो इस leukemia के अंदर खून में क्या-क्या प्रभाव पड़ जाते हैं, खून में क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे। जब leukemia की बात करते हैं इसके लक्षण क्या हो सकते हैं। सबसे पहला लक्षण होता है कि leukemia का कोई भी आपका पारिवारिक इतिहास रहा होगा, इसका मतलब आपके परिवार में पहले किसी ना किसी जनरेशन में leukemia रहा होगा, तो उसमें पॉसिबिलिटीज होती हैं आगे आने वाली जनरेशन में भी वो हो सकता है। दूसरा इसका लक्षण है धूम्रपान करना, मतलब स्मोकिंग करना। एक्सेसिव स्मोकिंग भी इसका रीजन हो सकता है। अगर बहुत ज्यादा आप चेन स्मोकर हैं, आप बहुत ज्यादा चेन अल्कोहलर हैं, बहुत ज्यादा अल्कोहल कंज्यूम करते हैं या बहुत ज्यादा आप स्मोकिंग धूम्रपान करते हैं, बीड़ी तंबाकू सिगरेट का कंज्यूम करते हैं, तो वो भी एक कारण बनता है leukemia का। थर्ड रीजन है कोई भी जेनेटिक डिसऑर्डर जैसे डाउन सिंड्रोम, जैसे अनेमिया, जैसे हीमोफीलिया, ये कुछ आनुवंशिक बीमारियां होती हैं। अगर इसका कोई इतिहास रहा है आपका, आपके अंदर किसी भी टाइप का या आपके पिछली जनरेशन के अंदर डाउन सिंड्रोम, अनीमिया, हीमोफीलिया जैसी खतरनाक बीमारियां अगर आप कभी पाई गई हैं तो इसका भी एक कारण हो सकता है आपको leukemia होने का। अगला है किसी भी हानिकारक रेडिएशंस के पास में जाने का। जैसे आजकल आपने सुना होगा फाइव जी का टेस्ट हुआ तो वहां पर सुनने को मिला कि बहुत हानिकारक विकिरणों का उत्सर्जन हो रहा था, उन हानिकारक विकिरणों से ब्लड कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ रही थी। तो किसी भी आप हैवी रेडिएशंस के संपर्क में चले गए, हानिकारक विकिरणों के संपर्क में चले गए, उनसे भी आपको ब्लड कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। या आप बेंजीन जैसे कुछ केमिकल कंपाउंड्स होते हैं उनके संपर्क में अगर आप आ गए हैं, कुछ कार्बनिक कंपाउंड्स होते हैं अगर उनके संपर्क में आ गए हैं तो उससे भी leukemia हो सकता है। तो leukemia का या तो कोई आपका पारिवारिक इतिहास रहा होगा या आप एक्सेसिव स्मोकर हैं, स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, बीड़ी, तंबाकू, सिगरेट, इनमें से कोई चीज़ बहुत ज़्यादा आप कंज्यूम करते हैं, आपका कोई ना कोई जेनेटिक डिसऑर्डर का इतिहास रहा होगा या किसी हैवी रेडिएशंस के संपर्क में चले गए हैं या फिर आप कुछ केमिकल कंपाउंड्स के संपर्क में चले गए हैं, तो वो एक कारण बन सकता है। इनमें से कोई भी कारण बन सकता है leukemia का, जिसका मीनिंग है कि आपके खून के अंदर डब्ल्यूबीसी की संख्या आरबीसी से ज़्यादा हो जाए। अब क्या होता है इस leukemia के अंदर, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये आपका एक डब्ल्यूबीसी है और ये डब्ल्यूबीसी का डीएनए है और ये जो डब्ल्यूबीसी है इसका अंदर इन्फेक्शन हो चुका है, इस इस डब्ल्यूबीसी के अंदर इन्फेक्शन हो चुका है, इसका डीएनए इन्फेक्टेड हो चुका है। अब इस डब्ल्यूबीसी को हम बोलेंगे इन्फेक्टेड डब्ल्यूबीसी। अब ये डब्ल्यूबीसी क्या करेगी, बाकी जितने भी आपकी ब्लड सेल्स हैं, बाकी जितनी भी आपकी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, जितनी भी आपकी ब्लड सेल्स हैं, जो हेल्दी ब्लड सेल्स हैं, उनके अंदर भी इसका डीएनए इन्फेक्शन कर देगा और जिसके कारण धीरे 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 ये ब्लड कैंसर आपके पूरे के पूरे खून में फैल जाता है। पूरे के पूरे ऑर्गन्स के बीच में जो खून आपका सर्कुलेट हो रहा होता है उन सबके बीच में ये फैलना लग जाता है। तो इस तरीके से ब्लड कैंसर होता है। उसके लक्षण ये हैं। और फैलता कैसे है, तो पहले एक डब्ल्यूबीसी का डीएनए इफेक्टेड होता है, उस डीएनए को हम आप बोलेंगे इन्फेक्टेड डीएनए या उस डब्ल्यूबीसी को इन्फेक्टेड डब्ल्यूबीसी कहेंगे। फिर वो डब्ल्यूबीसी बाकी जितनी भी सारी ब्लड सेल्स होती हैं उन सबको इन्फेक्शन कर देता है और धीरे धीरे ये ब्लड कैंसर आपके पूरे खून में फैल जाता है। आइए अब बात करते हैं कि ये जो ब्लड कैंसर है इसके अंदर अगर किसी इंसान को ब्लड कैंसर हो गया है यानी कि leukemia हो गया है तो उसके अंदर क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, क्या-क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला लक्षण दिखता है अगर किसी इंसान को leukemia हुआ है तो उसमें खून का बहना, उस इंसान के अंदर ब्लड का क्लोटिंग नहीं होता है और उसके मसूड़ों से खून आने लग जाता है या कहीं पर भी उसको छोटा मोटा चोट लगा है तो एक्सेस, एक्सेसिव अमाउंट में ब्लड ज्यादा बाहर बहने लग जाता है। खून का रुकता बहाव रुकता ही नहीं है। अब क्यों नहीं रुकेगा? क्योंकि मैंने कहा ना डब्ल्यूबीसी इन्फेक्टेड है, वो डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स को भी इन्फेक्शन में ला देती है और प्लेटलेट्स का एक अहम रोल होता है किसमें, ब्लड क्लोटिंग में। तो ब्लड का क्लोट नहीं बनेगा तो उस इंसान का खून बार-बार बहुत ज्यादा बाहर बहने लग जाता है। तो अगर किसी इंसान को leukemia है तो उसके मसूड़ों से खून आने लग जाता है, कहीं पर भी, कहीं पर भी हल्का सा कट लगने से बहुत सारे ब्लीडिंग होने लग जाती है, वो ब्लीडिंग रुकती नहीं है। दूसरा सिम्टम ये है कि बार-बार संक्रमण होना। भाई क्यों नहीं होगा संक्रमण? डब्ल्यूबीसी का काम होता है इन्फेक्शन से लड़ाई करना। डब्ल्यूबीसी हमारे बॉडी के अंदर इम्यूनि-, इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है, ये डिफेंस मैकेनिज्म बनाती है, ये इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती हैं। तो अगर आपकी डब्ल्यूबीसी ही इन्फेक्टेड हो गई है तो बच्चा अब आपके अंदर कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है, मतलब आपकी रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता में कमी आ सकती है। तो जिस इंसान को leukemia होगा उस इंसान के अंदर बार-बार इन्फेक्शन होगा, उसके अंदर किसी बीमारी का बार बार इन्फेक्शन होगा। एक ही महीने के अंदर कोई बीमारी दो, दो से तीन बार इन्फेक्शन उसका बॉडी में पाया जाएगा। तीसरा जो लक्षण है वो है ऐसे इंसानों में जनरली खून की कमी देखने को मिलती है। खून की कमी क्यों देखने को मिलेगी? क्योंकि मैंने अगेन आपको बताया है कि जो इन्फेक्टेड डब्ल्यूबीसी होती हैं वो आरबीसी के अंदर भी इन्फेक्शन कर देती हैं और ऐसे में आरबीसी की कमी देखने को मिलती है। ऐसे में इस इंसान के अंदर हीमोग्लोबिन की कमी या आरबीसी की कमी देखने को मिलेगी। तो जिस इंसान को leukemia होता है उसके अंदर खून की कमी या आरबीसी की कमी या अनीमिया भी देखने को मिलता है। इसके अलावा फोर्थ जो है, ऐसे इंसान को हड्डी और जोड़ों में बहुत ज्यादा दर्द रहता है। जिस इंसान के अंदर leukemia होगा उस इंसान के हड्डियों में, जोड़ों में सूजन रहेगी, इन्फ्लामेशन रहेगा और साथ में उनमें आप उठेंगे, बैठेंगे या बॉडी का कोई भी पोस्चर आप बना रहे हैं उस समय आपके, आपके जोड़ों में बहुत ज्यादा दर्द महसूस होगा। इतना ज्यादा दर्द होगा कि आप उसको बियर नहीं कर पाएंगे, आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ेगी। फिफ्थ जो यहाँ पर है वो है ब्लड कैंसर या leukemia का लक्षण, वो है उस इंसान को लगातार बुखार रहेगा और उसकी जो बॉडी है उसका शरीर में वजन में कमी आ जाएगी, भूख लगना बंद हो जाएगा, बहुत तेज बुखार रहेगा और उस इंसान को बहुत ज्यादा थकान रहती है, बिना बात के थकान की कुछ किया नहीं है फिर भी थकान रहने लग जाती है और उस इंसान की जो स्किन होती है वो पीली पड़ने लग जाती है। ये कुछ लक्षण हैं, जैसे कौन-कौन से लक्षण? खून का बहना, खून का बहाव ना रुकना, बार-बार इन्फेक्शन होना, अगर किसी को बार-बार इन्फेक्शन हो रहा है, खून की कमी अचानक से हो चुकी है, आरबीसी या हेमोग्लोबिन की कमी हो चुकी है, स्किन पीली पड़ जाती है, जोड़ों में दर्द होता है बहुत ज़्यादा, बुखार रहता है बहुत ज़्यादा और उसका शरीर दुबला पतला हो जाता है, अचानक से बहुत ज़्यादा थकान रहती है और स्किन पीली पड़ जाती है, तो ये लक्षण अक्सर leukemia के केस में होते हैं। अगर इनमें से कोई भी लक्षण किसी में पाया जाता है तो उसे तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो हमने जान लिया कि leukemia क्या होता है, ब्लड कैंसर कैसे होता है, ब्लड कैंसर में क्या हो जाता है, ब्लड कैंसर किस तरीके से फैलता है, ब्लड कैंसर का रीजन क्या है और ब्लड कैंसर हो गया तो उसमें क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। अब बच्चों ब्लड कैंसर के भी टाइप होते हैं। ऐसा पाया गया है कि ब्लड कैंसर चार टाइप का होता है। पहला है एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक leukemia. ऐसा कहा जाता है कि अक्सर ये जो आपका एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक leukemia होता है ये लिम्फोइड सेल्स में होता है और लिम्फोइड सेल्स के अंदर होता है और ये बच्चों में और ज्यादा पाया जाता है। देखो मैं आपको बता दूं, ब्लड कैंसर 55 साल की उम्र के बाद बहुत ज्यादा होने के चांसेस होते हैं या छोटे बच्चे में होने के ज्यादा चांसेस होते हैं, because दोनों का ही इम्यून सिस्टम कमजोर होता है। तो बच्चों में जो अक्सर leukemia होता है वो एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक leukemia होता है और इस leukemia के अंदर लिम्फोइड सेल्स के अंदर इन्फेक्शन होता है।
दूसरा आता है एक्यूट माइलोजीनियस leukemia. और एक्यूट माइलोजीनियस leukemia के अंदर क्या होता है, इसमें हमारे टिश्यूज के अंदर माइलोइड सेल्स होती हैं और उन माइलोइड सेल्स के अंदर ये ब्लड कैंसर फैल जाता है। ये जनरली बच्चों में और अडल्ट्स में देखने को मिलता है और सबसे ज्यादा केसेस इसी leukemia के देखने के मिलते हैं। सबसे ज्यादा जो leukemia होता है वो एक्यूट माइलोजीनियस leukemia देखने को मिलता है, जो अडल्ट में भी हो सकता है और छोटे बच्चों में भी देखने को मिलता है और हर साल 18,000 से ऊपर केसेस इसको देखने को मिलते हैं। तीसरा आता है क्रोनिक लिम्फोब्लास्टिक leukemia. ये जो होता है ये भी लिम्फोइड सेल्स में होता है, लेकिन जनरली ये 55 साल से उम्र जिनकी ज्यादा होती है उनमें देखने को मिलता है। छोटे बच्चों में अगर leukemia हुआ तो उसको एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक leukemia कहेंगे। अगर अडल्ट में और बच्चा साथ में आपको देखने को मिलता है किसी बच्चे में, और जो सबसे ज्यादा होता है जो माइलोइड सेल्स में होता है उसको एक्यूट माइलोजीनियस leukemia कहा जाता है। जो 55 इयर्स के ओल्ड एज वाले लोग होते हैं उनमें देखने को मिलता है क्रोनिक लिम्फोब्लास्टिक leukemia. और एक होता है क्रॉनिक माइलोजीनियस leukemia, ये भी बच्चा माइलोइड सेल्स में होता है लेकिन इसके केसेस सबसे कम देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो सबसे खतरनाक जो होता है वो एक्यूट माइलोजीनियस leukemia होता है और जिसके केसेस सबसे ज्यादा देखने को मिलते हैं। अब अगर किसी को अगर leukemia हो जाता है तो उसके बचाव के लिए डॉक्टर क्या-क्या करते हैं, कुछ थेरेपीज होती हैं जिसमें से पहला थेरेपी है कीमोथेरेपी। अक्सर कीमोथेरेपी में क्या किया जाता है तो हैवी ड्रग्स होती हैं जिनको केमिकली आपके बॉडी में इंसर्ट करवाया जाता है और वो हैवी ड्रग्स जिस जगह पे आपके ट्यूमर बन रहा था या ब्लड कैंसर हुआ था उस जगह पे जाकर उस चीज़ को रोकने की कोशिश करता है। आपने सुना होगा कीमोथेरेपी के समय बाल झड़ जाते हैं, नाखून झड़ जाते हैं, राइट। ये बात याद रखेंगे, कीमोथेरेपी भी एक प्रोसेस होता है। दूसरा होता है बायोलॉजिकल थेरेपी। बायोलॉजिकली कुछ आ, टेस्ट करके और कुछ बायोलॉजिकल तरीके से बहुत सारे बाहर से कुछ एंटीबॉडीज की फॉर्म में इस leukemia के ट्रीटमेंट में काम में लिया जाता है। रेडिएशन थेरेपी, कुछ हैवी रेडिएशंस होती हैं, विकिरणें होती हैं जिनसे इन इन्फेक्टेड सेल्स को डिस्ट्रॉय करा जाता है, इन इन्फेक्टेड सेल्स की ग्रोथ को कम किया जाता है। उसके साथ साथ bone marrow transplantation, bone marrow transplantation, जहां पे ब्लड बन रहा है वहां की डब्ल्यूबीसी में इन्फेक्शन हुआ तो क्यों ना उसी बोन मैरो को ट्रांसप्लांट कर दें। लेकिन ये इतना आसान नहीं है, इसके लिए आपका बोन मैरो डोनर भी ढूंढना पड़ेगा। जो अपना बोन मैरो डोनेट करने के लिए इच्छुक है उसके लिए आपको डोनर भी ढूंढना पड़ेगा। तो जैसे कीमोथेरेपी, जैसे biological therapy, radiation therapy, bone marrow transplantation therapy, ये leukemia के लिए ट्रीटमेंट माने जाते हैं। इनमें से कोई एक ट्रीटमेंट है जिससे आपको leukemia जैसी खतरनाक बीमारी से आपको छुटकारा मिल सकता है। तो इस वीडियो में हमने जाना leukemia होता क्या है, leukemia कितने टाइप का होता है, कैसे होता है leukemia, और leukemia से के अगर किसी को हो जाता है तो क्या-क्या लक्षण हैं और उसके लिए क्या-क्या ट्रीटमेंट आपके अवेलेबल हैं। इसके साथ ही आपको आने वाली दिवाली, अगर आपको सक्सेस वाली दिवाली मनानी है तो 21 अक्टूबर सुबह 11 बजे हमारी पूरी टीम के साथ हम आपसे मिलेंगे, जिसमें हम कुछ दिवाली ऑफर अनाउंस करेंगे, कुछ नए बैचेस के साथ आपसे मिलेंगे। 21 अक्टूबर सुबह 11 बजे आप लोगों को हमसे मिलना ना भूलें। इसके साथ future times coaching के इसी यूट्यूब चैनल पर डेली सुबह 8 बजे रैपिड सीरीज मिलती है आपको करंट अफेयर की, जिसके अंदर आपको 5 मिनट के अंदर डेली बेसिस पे जितना भी करंट अफेयर और स्टैटिक जीके होता है वो आपको रिवीजन फॉर्म में आपको मिलेगा। तो इसी के साथ वीडियो कैसा लगा और leukemia के बारे में आपने कितनी सारी नई जानकारी आपने मेरे से जानी है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना ना भूलें। और अगर कोई बच्चा नया है, कुछ बच्चे जो बिल्कुल न्यू है इस चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपको मेरे द्वारा दिया गया कंटेंट अच्छा लगता है तो please do like, share and subscribe this channel.